मॉर्निंग स्टूडेंट्स भारत के भूगोल में आगे बढ़ते हुए आज हम बात करेंगे जनसंख्या वृद्धि और भारत में जनसंख्या संबंधी समस्याओं की। समस्याओं पर आने से पहले ये जानना ज़रूरी है जनसंख्या वृद्धि भारत में आ, किस अनुसार है और क्या इससे संबंधित समस्याएँ हैं। कुछ फैक्ट्स सबसे पहले हम देखते हैं भारत के संदर्भ में। भारत विश्व में दूसरा सबसे ज़्यादा जनसंख्या वाला देश है, जिसमें लगभग 2011 के जनगणना के अनुसार 1.21 बिलियन लोग निवास करते हैं। भारत में विश्व की जनसंख्या का लगभग 17.5 प्रतिशत भाग विद्यमान है और 2025 तक माना जा रहा है कि ये चाइना को भी क्रॉस कर देगा। पॉपुलेशन ग्रोथ रेट भारत में 1.5 परसेंट है, जो कि विश्व में नाइन्थ नाइन्टीथ नब्बेवीं स्थान पर है और कतर, जिसकी चार पॉइंट तिरानवे परसेंट है, वो प्रथम स्थान पर है। इंडिया में पचास प्रतिशत से ज़्यादा जनसंख्या 25 साल से नीचे की जनसंख्या है, अर्थात यंग पॉपुलेशन की मात्रा बहुत अधिक है और 65 परसेंट से अधिक जनसंख्या बिलो 35 एज के है, यानी 35 वर्ष से कम है। तो भारत को एक यंग कंट्री के रूप में इस्टेब्लिश किया गया है। ये माना जाता है कि इंडियन की एवरेज एज उनतीस साल है, चाइना में ये सैंतीस और जापान में अड़तालीस है, यानी कि अभी मेडिकल फैसिलिटीज़, जीवन प्रत्याशा जिसे हम कहते हैं कि एवरेज एज जो व्यक्ति जीता है, अगर भारत के संदर्भ में बात की जाए तो उनतीस वर्ष है, यानी मेडिकल की फैसिलिटी हमारे यहाँ अभी भी इतनी अधिक अच्छी नहीं कही जा सकती, इसमें सुधार की बहुत अधिक गुंजाइश है। जनसंख्या वृद्धि की बात करें अगर हम, तो इनमें कुछ जनसंख्या वृद्धि को डिटरमाइन करने वाले मुख्य रूप से डेथ रेट, बर्थ रेट और माइग्रेशन बहुत महत्वपूर्ण है। भारत के संदर्भ में इनको फेजेस में बांटा जा सकता है, first phase, second phase, third और फोर्थ फेज। 1901 से 1921 के बीच <clears throat> पहला फेज था जिसमें स्टेगनेंट या स्टेशनरी या स्थायी चरण के रूप में इसे स्वीकार किया गया। इसमें भारत की जनसंख्या वृद्धि दर बहुत कम थी। आ, कहा जा सकता है 1911 और 21 के बीच में इस दशक में तो ये नेगेटिव ग्रोथ रेट भी रही है। इसमें बर्थ और डेथ रेट, सबसे इंपॉर्टेंट बात है, बर्थ और डेथ रेट दोनों हाई थी, जिसके कारण जो टोटल ग्रोथ थी वो बहुत कम थी। पुअर हेल्थ और मेडिकल सर्विसेज इसका बहुत बड़ा कारण थी, लिटरेसी थी, इनएफिशिएंट डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम फूड का, माल न्यूट्रिशन यानी कि कुपोषण, प्रॉपर पोषण ना हो पाना, इसकी वजह से जो बेसिक नीड्स थी वो भी पूरी नहीं हो पा रही थी, जिसकी वजह से बर्थ रेट बहुत ज़्यादा और डेथ रेट दोनों ही बहुत ज़्यादा थी। अल्टीमेट रिजल्ट जो ग्रोथ रेट थी वो बहुत कम थी। सेकेंड फेज़ 1921 से उन्नीस सौ इक्यावन का है, जिसमें स्टीडी यानी कि कांस्टेंट पॉपुलेशन ग्रोथ हुई, जिसमें हेल्थ और सैनिटेशन की ओवरऑल इम्प्रूवमेंट देखने को मिलते हैं, जिसकी वजह से मॉर्टेलिटी रेट जो थी वो तुलनात्मक रूप से कम हुई। इसमें बेटर ट्रांसपोर्ट और कम्युनिकेशन का, क्योंकि ये इंडिपेंडेंस के बाद का, जस्ट बाद का पीरियड है, स्वतंत्रता के जस्ट बाद का पीरियड है, तो धीरे धीरे सुधार होना स्वाभाविक था। फैसिलिटीज़ डेवलप हो पाई, यातायात और जो कम्युनिकेशन के माध्यम थे उनमें बेटरमेंट हुआ, और क्रूड बर्थ रेट जो थी वो हाई हुई इस पीरियड में, जिसकी वजह से प्रीवियस फेज़ की तुलना में हालाँकि धीरे धीरे मृत्यु दर, चूँकि फैसिलिटीज़ धीरे धीरे बढ़ने लगी तो मृत्यु दर धीरे धीरे ग्रेजुअली कम हुई। तो धीरे धीरे यहाँ पर एक स्टीडीनेस यानी कि जनसंख्या वृद्धि में जो कमी थी वो यहाँ पर अब कांस्टेंट फेज में आ गई। थर्ड फेज उन्नीस सौ इक्यावन से उन्नीस सौ इक्यासी का था। ये पीरियड पॉपुलेशन एक्सप्लोजन का कहा जा सकता है, जनसंख्या विस्फोट का कहा जा सकता है भारत में, जिसमें मोर्टेलिटी रेट में बहुत तेज़ी से डाउनफॉल हुआ, जबकि फर्टिलिटी रेट जो थी वो बहुत ज़्यादा थी। एवरेज एनुअल ग्रोथ रेट लगभग 2.2 परसेंट थी। ये एक ऐसा पीरियड था इंडिपेंडेंस के बाद का जिसमें डेवलपमेंटल एक्टिविटीज़ इंट्रोड्यूस हुई, प्लानिंग प्रोसेस, इकोनॉमी जो थी वो अब गियर अप होने लगी, बढ़ने लगी, अपने पॉजिटिवली एनहांस होने लगी, और साथ ही नेचुरल इंक्रीज जो प्राकृतिक रूप से जो ग्रोथ रेट थी वो बढ़ी। इसके अलावा इंटरनेशनल माइग्रेशन भी इस पीरियड में बहुत ज़्यादा हुआ। टिबेटन्स और बांग्लादेशीज, जो पाकिस्तान का विभाजन था उसकी वजह से यहाँ पर आगा जो शरणार्थी थे वो बहुत अधिक मात्रा में आए, नेपालीज बहुत आए। कई जगह जो पॉलिटिकल डिस्टर्बेंसेस हुए उसकी वजह से यहाँ पर safety point of security point of view से लोग आकर के बसने लगे, जिसकी वजह से पॉपुलेशन बढ़ी। और पाकिस्तान और इन्हों जहाँ जो इन देशों से आए उन्होंने एक बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन दिया पॉपुलेशन वृद्धि, पॉपुलेशन एक्सप्लोजन के संदर्भ में। फोर्थ फेज 1981 के बाद का प्रेजेंट फेज तक कहा जा सकता है और इसमें जनसंख्या वृद्धि अभी भी हाई पार्ट पर है। और इसमें ये कहा जा सकता है कि क्रूड बर्थ रेट धीरे धीरे डाउनवर्ड्स हो रही है, लेकिन इसके इसके दो काउंटर इफेक्ट्स हैं। इंक्रीज इसका जो प्रमुख कारण कहे जा सकते हैं, जो मैरिज रेट रे एज थी, चूँकि क्वालिटी ऑफ लाइफ इम्प्रूव हुई, एजुकेशन ऑफ फीमेल्स, जीवन स्तर अच्छा होने लगा, लिटरेसी बढ़ी, साक्षरता बढ़ी, अवेयरनेस बढ़ी, जागरूकता बढ़ी, जिसकी वजह से पता चला कि अर्ली मैरिजेस के क्या नुकसान है। तो एक जो मैरिजेबल एज थी उस एज तक पहुँच करके मैरिजेस की जाने लगी, जिसकी वजह से पॉजिटिव जो प्रभाव थे सोसाइटी में वो देखने को मिले। तो ग्रोथ रेट धीरे धीरे कम होने लगी और यद्यपि ग्रोथ रेट अभी भी हाई है, लेकिन वर्ल्ड डेवलपमेंट रिपोर्ट के अनुसार 1350 मिलियन 2025 तक हो जाएगा।
यद्यपि इसमें वेरिएशन देखने को मिलता है, देखिए इसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर ये है कि मेडिकल फैसिलिटीज़ पहले की तुलना में इम्प्रूव हुई, लेकिन अवेयरनेस की वजह से बर्थ रेट भी तुलनात्मक रूप से कम हुई, लेकिन उतनी अधिक जितनी कांस्टेंट करने के लिए चाहिए उतनी अधिक नहीं हुई, इसीलिए अल्टीमेटली रिजल्ट जो है वो Population Growth के रूप में ही देखने को मिलता है। ये टेबल बताती है 1901 से 2011 तक का जो टोटल पॉपुलेशन और डिकेडल जो ग्रोथ है परसेंट में। यहाँ पर हम देख सकते हैं कि 1911 से 21 के बीच में जो चूँकि इस समय इन्फ्लुएंजा और हैजा जैसी बीमारियों का प्रकोप रहा, तो इस वजह से नेगेटिव जो ग्रोथ रेट है वो देखने को मिलती है। नकारात्मक जनसंख्या का जो माइनस में 0.3% यहाँ पर पॉपुलेशन जो ग्रोथ हुई वो हुई। फिर जो फेज़ आता है आपका, आप देख सकते हैं कि 1971 में सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन डिकेडल ग्रोथ परसेंटेज है, ये 24.8% है। कई बार ऑब्जेक्टिव में भी आ जाता है कि सबसे ज़्यादा कौन से डिकेड में जनसंख्या वृद्धि देखी गई, तो ये और उसके कारण जो यहाँ पर पार्टीशंस रहे हैं, पॉलिटिकल डिस्टर्बेंसेस रहे हैं, भारत में सिक्योरिटी पॉइंट ऑफ व्यू से इनका आना, ये कई फैक्टर्स रिस्पॉन्सिबल रहे हैं। और वर्तमान में हालाँकि स्लो डाउन हुआ है और 17.6% दशकीय जनसंख्या वृद्धि दर रही है। ये इसका लाइन डायग्राम के ज़रिए इसका प्रेजेंटेशन है, जिसमें हम देख सकते हैं किस तरह से जो, जो लाइन है वो बीच में ऊपर रेज होती है और उसके बाद धीरे-धीरे वापस टुवर्ड्स डाउन होती है, नीचे की तरफ आना वापस प्रारंभ होती है। ये अगर डिकेडल ग्रोथ रेट की हम स्टेट वाइज अगर इसका अध्ययन करें, इसकी बात अगर हम करें, तो जहाँ पर डिकेडल ग्रोथ 30% और अबाउ है, वो कुछ जो सबसे इम्पॉर्टेंट अगर कहा जा सकता है तो इसमें ऐसा कोई विशेष स्थान नहीं देखने को मिलता है। 20 टू 30% जो है वो राजस्थान प्लेन एरिया में खासतौर से देखने को मिलते हैं। अगर आप इसमें फिजिकली, फिजिकल जो कैरेक्टरिस्टिक्स हैं उनकी बात की जाए तो प्लेन एरिया में ज़्यादा डिकेडल ग्रोथ परसेंट मिलता है, जिनमें राजस्थान, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड, छत्तीसगढ़, मेघालय, नॉर्थ ईस्ट की तरफ जहाँ पर आ, लोगों का आना जारी रहा, अवेयरनेस इतनी अधिक नहीं हो पाई, वहाँ पर Population Growth रेट देखने को मिलती है। जम्मू कश्मीर में भी क्योंकि माइग्रेंट्स रहे हैं यहाँ पर, तो ये एक नेचुरल ग्रोथ नहीं कही जा सकती नॉर्थ ईस्ट और नॉर्दर्न स्टेट में, बल्कि मिडिल लेवल पार्ट जो है, जो प्लेन पार्ट है, वहाँ पर नेचुरल ग्रोथ देखने को मिलती है। दो तरह की ग्रोथ है बेसिकली, जो हमने बात की बर्थ रेट और डेथ रेट और जो माइग्रेशन है, इसमें नेचुरल ग्रोथ बर्थ और डेथ रेट से रिलेटेड है और जो माइग्रेशन है दैट इज़ आर्टिफिशियल ग्रोथ. तो ये यहाँ पर जो देखने को मिलता है।
जहाँ पर माइग्रेंट्स ज़्यादा हैं वहाँ पर भी ग्रोथ रेट ज़्यादा है, लेकिन वो आर्टिफिशियल है। इसके अलावा 10 से 20 परसेंट जो ग्रोथ रेट है वो प्लेटू एरिया में या हाईलैंड्स में देखने को मिलती है और लो ग्रोथ रेट जहाँ पर देखने को मिल रही है, जैसे केरला, जिसका सबसे बड़ा रीज़न अवेयरनेस है, सबसे बड़ा रीज़न यहाँ पर पॉलिसीज़ हैं, सबसे बड़ा रीज़न जो लिटरेसी रेट हाई होना और लोगों को इस बारे में जानकारी होना कि जनसंख्या अगर अधिक है तो किस प्रकार के उसके दुष्प्रभाव हो सकते हैं, इन सब संदर्भों में ये बात कही जा सकती है। ये कंपैरेटिव जो अध्ययन है इसमें फैक्टर्स जो रिस्पॉन्सिबल है उनका भी आप इसमें डिस्क्रिप्शन कर सकते हैं। जो हमने बात की फैक्टर, जो factors responsible for population growth है, इनमें तीन जो बर्थ और डेथ रेट जो है ये नेचुरल फैक्टर्स कहे जा सकते हैं और माइग्रेशन एक आर्टिफिशियल है जिसका जिस पर्टिकुलर समय में वहाँ पर माइग्रेंट्स आ रहे हैं अपनी सेफ्टी के लिए, अपनी सिक्योरिटी के लिए, तो एक आर्टिफिशियल ग्रोथ बनती है। जहाँ हम ये बात करते हैं वहाँ हम डेमोग्राफिक ट्रांजिशन थ्योरी की बात ज़रूर करेंगे। डेमोग्राफिक ट्रांजिशन थ्योरी ये कहती है कि जहाँ पर बर्थ और डेथ रेट दोनों हाई हैं तो पॉपुलेशन स्टेबल रहेगी। ये चीज़ जो फर्स्ट फेज़ भारत का था Population Growth में उसमें देखने को मिलती है। सेकेंड फेज़ में पॉपुलेशन की रैपिड ग्रोथ है, इसमें मोर्टेलिटी रेट जो है यानी कि मेडिकल फैसिलिटीज़ मिलती है, मोर्टेलिटी रेट, डेथ रेट जो है उसमें डाउनफॉल आता है और बर्थ रेट में कोई बहुत विशेष डाउनफॉल देखने को नहीं मिलता है। तो इन दोनों का जो डिफरेंसेस हैं वो बढ़ते चले जाते हैं, जिसकी वजह से ग्रोथ रेट बहुत हाई होती है। एंड थर्ड फेज जो बेस्ट फेज कहा जा सकता है डेवलपमेंट की दृष्टि से भी हाई डेवलपमेंट है, जहाँ पर बर्थ रेट डिक्लाइन हुई है यानी कि जन्म पर भी कंट्रोल है और मृत्यु पर मेडिकल फैसिलिटीज़ इतनी अच्छी हैं, बेहतरीन है, जिसकी वजह से मृत्यु दर भी कम है और ये दोनों आपस में मिल जाती हैं, जहाँ पर जिसकी वजह से ग्रोथ रेट लीस्ट हो जाती है, बिल्कुल लो पे आ जाती है। यहाँ पर ये जो डायग्राम है वो ये रिप्रेजेंट करता है कि किस तरह से डेथ रेट कितनी तेज़ी से, यहाँ पर हम देख रहे हैं कि मेडिकल फैसिलिटीज़ तो अच्छी हुई हैं, लेकिन अभी भी बर्थ रेट में कोई एक बहुत नोटिसेबल डिफरेंस जो है वो अभी क्रिएट नहीं हो पाया है। जब तक ये नीचे आकर के बर्थ रेट डेथ रेट से आ, मिल नहीं जाएगी तब तक हम डेवलपमेंट स्टेज में हायर रैंक पर नहीं आ पाएँगे। तो अभी बहुत डिफरेंस है इनके बीच में और इनका जो डिफरेंस है वो ये बताता है कि अभी बहुत अधिक गुंजाइश है डेवलपमेंट की। ये इतना डिफरेंस जो है जो शुरुआत में बिल्कुल लीस्ट था लेकिन डेवलपमेंट लो था क्योंकि बर्थ रेट और डेथ रेट दोनों हाई थी। तो ये जो चीज़ है अभी हम कह सकते हैं कि अब हम अभी भी हम मिडाइवल स्टेज पर हैं, मध्य डेमोग्राफिक ट्रांजिशन की मध्य अवस्था में है और तृतीय अवस्था का अभी भी प्रतीक्षारत है।
Factors that impact population growth बहुत से फैक्टर्स हैं जो पॉपुलेशन ग्रोथ को डिटरमाइन करते हैं। कल्चर रिलीजन किस प्रकार की कल्चर है कि किस प्रकार का, क्योंकि हम सब प्रकार के कल्चर्स को इंटरमिंगल करते हैं तो सब कल्चर में अलग अलग सिस्टम है पॉपुलेशन ग्रोथ के संदर्भ में। Gender equality for education and employment जो लिंग सम, हम कह सकते हैं सद्भावना या सामंजस्य, समानता है एजुकेशन और एम्प्लॉयमेंट में अभी भी कई स्थानों पर गर्ल्स फीमेल चाइल्ड को अभी भी पढ़ने नहीं भेजा जाता तो इनके अवेयरनेस क्रिएट नहीं हो पाती। इसीलिए कहा जा सकता है कि पॉपुलेशन जब तक अवेयर नहीं होंगी फीमेल तब तक वो नहीं जान पाएँगी कि किस एज बेस्ट मैरिजेबल एज क्या है, किस तरह से आ, किस प्रकार से जनसंख्या को नियंत्रित किया जा सकता है। तो इक्वालिटी होना फीमेल को भी उतनी ही एजुकेशन मिलना बहुत ज़रूरी है। एजुकेशन अवेलेबिलिटी जो बात हमने की गई पेंशन सिस्टम कई बार पेंशन सिस्टम किस प्रकार का है उनको उनकी जानकारी के अभाव में भी पॉपुलेशन ग्रोथ जो है वो हायर देखने को मिलती है क्योंकि पेंशन अगर प्रॉपर नहीं है तो उन्हें लगता है कि जितनी ज़्यादा संतानें होंगी उतना अधिक हमें अर्निंग होगी और उतना प्रॉपर जो घर परिवार का भरण पोषण है वो किया जा सकता है। तो पेंशन सिस्टम भी एक प्रॉपर होना चाहिए। मैरिज एज क्योंकि जितना अर्ली मैरिजेज होंगे उतने अधिक चाइल्ड बर्थ की प्रोबेबिलिटी होगी। इसीलिए एक मैरिजेबल एज होना एक मिनिमम एटीन इयर्स ट्वेंटी वन years जो उसको मान्यता देना और उसको इम्प्लाई भी करना, उसको क्रियान्वित करना भी बहुत ज़रूरी है। फैमिली प्लानिंग सिस्टम कॉन्ट्रासेप्टिव्स हैं और फैमिली को प्लान करने का सिस्टम और उसके अनुसार जो जो भी एक्टिविटीज़ हैं वो करना। अबॉर्शन एक्सेप्टेंस उसको भी मान्यता मिलना। इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट जो शिशु मृत्यु दर है उसको भी कंट्रोल करना, क्योंकि जितनी ज़्यादा इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट होगी उतना पॉपुलेशन ग्रोथ वो मानसिक साइकोलॉजी पर असर होगा, उतना अधिक पॉपुलेशन ग्रोथ की संभावना बढ़ती जाएगी। ओवर पॉपुलेशन से कई प्रकार की समस्याएँ, कई प्रकार के हम कह सकते हैं जो परेशानियाँ हैं, जो प्रॉब्लम्स हैं, वो फेस की जा सकती हैं सोसाइटल वे में या एनवायरमेंटल वे में। पॉपुलेशन ग्रोथ की वजह से इंक्रीज नीड लोगों की जो आवश्यकताएँ वो अधिक होंगी कंजम्पशन ज़्यादा होगा एनवायरमेंटल डिग्रेडेशन क्योंकि रिसोर्सेज पे प्रेशर बहुत ज़्यादा होगा तो अति दोहन होने से जो प्रकृति है, उन संसाधन हैं, उनका रिसोर्सेज का समाप्तिकरण देखा जाएगा रिसोर्सेज कम होते चले जाएँगे। आपस में स्कैरसिटी एंड पॉवर्टी आपस में लोगों में कॉन्फ्लिक्ट होगा क्योंकि एम्प्लॉयमेंट जनरेट नहीं होगा, न उनको रिसोर्सेज प्रॉपर मिलेंगे तो आपस में लोगों में वैमनस्य होगा या लोग उस स्थान को छोड़ करके अन्यत्र जाएँगे माइग्रेशन होगा। जब उनको अपॉर्चुनिटीज़ प्रॉपर नहीं मिलेगी रिसोर्सेज प्रॉपर नहीं मिलेंगे तो वो वहाँ पर अपना स्थान छोड़ करके भी जा पाएँगे। तो ये कई प्रॉब्लम्स हैं ओवर पॉपुलेशन की वजह से जो देखने को मिलती हैं।
और भी जैसे प्रॉब्लम्स की बात की जा सकती है तो फार्म्स जैसे जैसे पॉपुलेशन बढ़ेगी, देखते हैं हम पीढ़ियों बच्चे ज़्यादा हैं तो फार्म्स यानी कि जो खेत हैं उनका लगातार विभाजन होता चला जाएगा, उनका छोटा आकार होता चला जाएगा, जिससे प्रोडक्शन डेफिनेटली कम होगा, नेचुरल एनवायरनमेंट डिस्ट्रक्ट होगा, क्योंकि जो रिसोर्सेज पे हैं जैसा कि हमने बात की उन पर प्रेशर बढ़ेगा। Land you losing fertility, land की फर्टिलिटी जब उनका आकार छोटा होता चला जाएगा तो फर्टिलिटी डेफिनेटली कम होती चली जाएगी। अर्बन ग्रोथ, क्योंकि माइग्रेंट होंगे, देखिए गांव छोड़ करके जाएंगे, क्योंकि फार्मिंग कम हो पाएगी, एग्रीकल्चर प्रोडक्शन इतना नहीं हो पाएगा, जो खेत हैं वो छोटे होते चले जाएंगे, तो उसकी वजह से लोग जो यंगर जनरेशन है वो गांव को छोड़कर शहर जाएगी जब उन्हें एम्प्लॉयमेंट नहीं मिलेगा और बेटर अपॉर्चुनिटीज़ के लिए, जॉब के लिए। और अर्बन जब ग्रोथ बढ़ेगी, क्योंकि अर्बन एरिया कोई अनलिमिटेड एरिया नहीं है, वहाँ पर भी जब पॉपुलेशन प्रेशर बढ़ेगा तो उसकी वजह से हाउसिंग पुअर होगी, उन्हें आवास की सुविधा प्रॉपर नहीं मिल पाएगी, सैनिटेशन प्रॉपर नहीं होगा, जिसकी वजह से स्लम एरिया जो है कच्ची बस्तियों का उद्भव होगा, जो कि एक बहुत बड़ी समस्या है। ये एक अलग एस्पेक्ट है। हाई एम्प्लॉयमेंट, ऐसा नहीं है कि शहर जाने वाले हर व्यक्ति को रोजगार मिल जाता हो, डेफिनेटली क्राइम रेट, जब वो अपना भरण पोषण नहीं कर पाएगा और उसे रोजगार नहीं मिलेगा तो क्राइम रेट, क्योंकि वो क्राइम करने को मजबूर हो जाएगा, तो क्राइम रेट भी बढ़ेगा। स्कूल और हॉस्पिटल्स ओवर क्राउडेड होंगे, जिससे स्कूल के जो बेसिक एजुकेशन है वो बच्चे को प्रॉपर नहीं मिल पाएगी, क्योंकि टीचर्स हर बच्चे को फिर ध्यान नहीं दे पाएंगे। तो ये कई चीज़ें हैं, फैक्टर्स हैं जो आपस में लिंक्ड हैं। क्राइम बढ़ना कोई अलग से एक समस्या नहीं है, ओवर पॉपुलेशन का एक पार्ट है। तो जब तक पॉपुलेशन कंट्रोल नहीं होगी तब तक इन सारे सोसाइटल प्रॉब्लम्स पर, एनवायरमेंटल प्रॉब्लम्स पर हम कंसंट्रेट नहीं कर सकते। सॉल्यूशन की बात की जाए तो one child policy like China को अडॉप्ट किया जा सकता है। वेदर it is, और सबसे बड़ी बात यहाँ पर मैं कहना चाहूँगी, वन चाइल्ड पॉलिसी में सबसे बड़ी जो इशू है वो भारत में अभी भी वंशवाद की जो थिंकिंग है कि एक पुत्र ही वंश को चलाएगा, आगे बढ़ाएगा, उस ये जो एक, एक ग्रंथि है, इसकी वजह से ग्रोथ बहुत ज़्यादा, एक बहुत इस, इस कंसेप्ट की वजह से बहुत ज़्यादा पॉपुलेशन ग्रोथ देखी जाती है। तो जो one child, whether it is girl child और अ बॉय चाइल्ड, दोनों ही बहुत अच्छे हैं और दोनों ही निश्चित रूप से जो वंश है उसे आगे बढ़ाएंगे, दोनों ही बढ़ाएंगे। तो ये जो ग्रंथि है वो टूटना बहुत ज़रूरी है। फैमिली प्लानिंग और सेक्स एजुकेशन बच्चों को एक उम्र के बाद या शायद टेंथ क्लास के बाद हम कह सकते हैं, जब वो इस बात के लिए समझदार हो जाएं, उस दृष्टिकोण से उसे, अवेयरनेस के दृष्टिकोण से उसे समझें, तब ये बात की जानी चाहिए। फ्री कॉन्ट्रसेप्शन जैसा इंडोनेशिया में दिया हुआ है, वैसा यहाँ पर विभिन्न जनसंख्या नियंत्रण के उपाय दिए जाने चाहिए। इक्वल एजुकेशन फॉर वुमेन, उनका एजुकेशन अवेयरनेस भी आगे बढ़ाया जाना चाहिए। Cash incentives for small families को कैश इंसेंटिव्स जिससे प्रमोट हों स्मॉल फैमिलीज के लिए, और वॉलेंटरी स्टरलाइजेशन की स्वेच्छा से नसबंदी या फैमिली प्लानिंग करना, ये सारे एस्पेक्ट्स जो हैं वो किया जाना चाहिए। तो ये सारे जो एस्पेक्ट्स हैं ये हम कह सकते हैं कि कोई एक समस्या एकाकी नहीं है, बल्कि कई समस्याएँ आपस में लिंक्ड हैं और उसमें सबसे बड़ी समस्या Population Growth की जब तक ये कंट्रोल नहीं हो पाएगी तब तक एक, एक हम कह सकते हैं एक बेहतरीन समाज की स्थापना नहीं हो सकती, एक डेवलप्ड सोसाइटी की हम कल्पना नहीं कर सकते। तो ये जो प्रश्न है वो इस तरह से बन सकता है, describe the problem of Population Growth, जनसंख्या वृद्धि की समस्या भारत में, इसका परिदृश्य पर एक भौगोलिक लेख लिखिए और प्रोबेबल मेजर्स टू ओवरकम, जो संभावित मेजर्स, जो रेमेडीज़ हैं, जो निराकरण के उपाय हैं इस समस्या को कंट्रोल करने के लिए, उन पर भी विचार व्यक्त कीजिए। तो इसको नोट्स बना लीजिए आप। Thank you and take care.